namaskar दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आपके astro mitra पर। और आज हम बात करेंगे रहे हैं कि हस्तरेखा यानी हथेली का अध्ययन करवाने के लिए mahilaon ko kaun sa Hath का अध्ययन करवाना चाहिए, दायां हाथ या बायां हाथ। तो इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया करके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें। तो हम बात करते हैं कि Hastrekha adhyan करवाते समय mahilaon ko kaun sa Hath का अध्ययन करवाना चाहिए, दायां या बायां हाथ। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यह संशय दूर करने का प्रयास करूंगा। तो चलिए बात करते हैं कौन सा हाथ हस्तरेखा में हमें क्या बताता है। तो हस्तरेखा विद्वानों के अनुसार बाएं हाथ की रेखा हमें बताती है कि हम कैसे किस्मत लेकर पैदा हुए हैं। जिसके बाएं हाथ की रेखा सुंदर, स्पष्ट और अच्छी होती है और उसमें शुभ चिन्हों की अधिकता होती है और अशुभ चिन्हों की न्यूनता होती है, वैसे व्यक्ति अच्छे परिवार में जन्म लेते हैं और उनका बचपन उत्तम यानी अच्छा बीतता है। लेकिन अगर दाईं हाथ की रेखा अच्छी ना हो तो यह इससे समझ में आता है कि वह व्यक्ति अपने जीवन में अच्छा मुकाम हासिल करने के लिए संघर्षशील रहेगा। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का दाएं हथेली की रेखा बाएं हथेली से अच्छी हो तो वैसा व्यक्ति अपने मेहनत और पुरुषार्थ से अच्छी कामयाबी अपने जीवन में हासिल कर लेगा। अगर बाईं हथेली दाईं हथेली से अच्छी हो तो वैसा व्यक्ति अच्छे परिवार में जन्म तो ले लेता है, मगर वह अपने कर्मों और पुरुषार्थ की कमी से उतनी कामयाबी हासिल नहीं कर पाता। तो चलिए आगे बात करते हैं कि mahilaon ka kaun sa Hath हमें देखना चाहिए। तो पौराणिक मान्यता के अनुसार भगवान शिव के अर्धनारीश्वर रूप के अनुसार दायां अंग पुरुष और बायां अंग महिला का दर्शाया गया है। तो वैसी महिला जो आर्थिक रूप से अपने पिता या पति पर आश्रित है, यानी उसका भरण पोषण उसके पिता या पति या भाई कर रहा हो, वैसी mahilaon को हमें बायां हाथ देखना चाहिए। जो महिला पढ़ाई कर रही हो उनका भी हमें बायां हाथ देखना चाहिए। तो आइए बात करते हैं कि किन mahilaon का दायां हाथ देखना चाहिए। तो वैसी महिला जो अपने परिवार की जिम्मेवारी आर्थिक रूप से यानी परिश्रम के द्वारा धन कमाकर करती हो, या वैसी महिला जो जॉब या बिजनेस करती हो, या जिस घर में महिला द्वारा कमाए गए धन से उनका परिवार का गुजर बसर चलता हो, या जिस घर में पुरुष की अपेक्षा महिला की बौद्धिक क्षमता अधिक हो और घर में सारे महत्वपूर्ण फैसले महिला द्वारा किया जाता है, वैसी mahilaon का दाहिना यानी दायां हथेली का अध्ययन करवाना चाहिए। और गृहिणी, हाउस वाइफ या छात्राएं जो अभी पढ़ाई कर रही हों, उनका बायां हथेली का अध्ययन करवाना चाहिए। और वैसे पुरुष या महिला जो अपने दाएं हाथ की अपेक्षा बाएं हाथ की इस्तेमाल प्रमुखता से करते हों, जिन्हें हम लेफ्टी या लेफ्ट हैंडेड भी कहते हैं, उनका भी बाएं हाथ का अध्ययन करवाना चाहिए, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो। तो आशा करता हूँ कि मैं आपका यह संशय दूर कर पाने में सफल हुआ हूँ। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।